मैं इस वक्त उसी रूम में हूँ जहापर गांधी जी का जनम वाता ये देखे आफ जहापर माता ये लाओंप जी का जाफिए जिक घए जहापर गांधी चेजश का लेपया दो अलेख दम्म वाल मीम का जाउबा देखे प्सAyशनार का जानम में। लेक में जेखे तेयए निए अज़का हत् है Ol investigate कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किर्थी मेहल में और जो की गांधी जीए जो गांधी जी का जो जनमस्थिवली यह वो ही और मैं इस वक्त उसी रूम में हूँ जहां पर गांधी जी का जनम माता ये देखिया इस प्रकार की लमारी यही चला करती थी यह वही कमरे हैं वही घर है जिन में गांधी जी यह को पुराने टाइम में जैसे होता था ना समान लगने का टांड वगेरा तो आज मैं ऐसी महान हस्ती के यहां पर गांधी जी ने जनम लिया और केवल हमारे देश पर ही नहीं विदेशों में अफरीका पर भी उनका काफी उपकार है और उनके जीवन से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं उनके जीवन को अगर आप ने कुछ उनके कुछ अंस भी अपने जीवन में रख लिए तो आप जिन्दगी को बेहतर और सुगम बना सकते हैं तो ये एतिहासिक इस्थल है जिसमें आज यहां पहुँचकर मुए आनंदित हो रहा हूँ और बहुत रोमानचीत हूँ इसको देखकर सवाग्या है मेरा कि मैं एक ऐसी महान सक्सियत के घर पर हूँ जहां पर उन्हों नहीं आ बच्पन में खेले होंगे यहीं रहे होंगे यह सब चीजे आप देख सकते हो समय का भाव भी है यह देखी दि उसके पीछे का यह पोस्टर भी दिखायेगा लेकिन मैं रियल उसी घर में दिखे वे धेखीओिए सुल्चय लेकिन युषण का यहीं SAY वहीं एक इन्हों जो सिझेल्स पार्वट souvent इन्हों बचले में उसके ट तो दोस्तों यह था कीर्थी मंदिल जहां पर गांधी जी का जन्म हुआ था और यह आपको बस स्टेंड से करीब एक किलोमेटर के असपास पड़ेगा और अगर रेलवे स्टेशन की बात करें तो वहां से आपको दो किलोमेटर दूरी पर ही पढ़ने वाला है और इसका समय सुबह 10 बजे से साम 6 बजे तक होता है तो आप इस दोरान कभी भी आकर यहां पर इस एतियासिक इस्थल का दर्सन कर सकते हैं